हेलो फ्रेंड आज हम लोग सीखेंगे कि बीजी के अंदर किस तरीके से बैक अप लिया जाता है और फिर उसके बाद उस बैक अप को किस तरीके से हम लोग रिस्टोर कर सकते हैं आज हम इस सेशन के बारे में सीखेंगे हमें पता होना चाहिए बैक अप का यूस क्या आता है से पहले बैक अप मतलब होता है कि अपने डाटा को सेक्यूर करना कि अगर आपकी एक लोकेशन का डाटा अगर कुछ प्रॉब्लम के मारे खराब हो जाए तो जो आपने बैक अप लिया उस डाटा को रिस्टो करके आगे पॉसेस कर सके तो हर केसिस के अंदर लोग बैक अप जरूर लेते हैं ताकि उनका डाटा सेफ रे सिक्योर रहे हैं और तो हम भीं के अंदर इस तरीके से बैक अप के बारे में Crispy सार करेंगे समय फ्सक्राब बैकपेंडेंस सब्सक्राइब जो भी सब्सक्राइब एक लीजे या फिर मुझे अड़्वांस कोस्ट ट्रेणि क्लासिस का पाइक लेना है उसका पास वर्ड डाला दूंगा और जैसी एंटर मारूंगा तो हमारे पार तो पॉसे जाएंगे पहले लिखा होगा नॉर्मल बैककप और सेकेंड बन होगा हमारा फाइल ट्रांसपर पॉट पॉटकॉल बैककप यह पैसिकली सर्वर के लिए उसके जाता है अभी हमें सेशन में सर्वर के बारे में नहीं सीखेंगे उसके बाद ही करता है जो बैककप जाना सटार्ट हो जाए और विदिन मिनिट में हमारा बैकप रॉज़ाए milk कभी गजलती से हमारी कमपपणी बैककप पर जाएंगे और इस कंपनी पर देंगे यह हमारी कंपण होगे अगर इसी company को दुबारा हमें restore करना है या दुबारा इस company को लेके आना है तो हम उस cases में restore करते हैं क्या करते है री स्टोर जब आप फर्स time restore करो तो कुछ busy इस तरीके से आपको देगा था ता complete busy accounting software was stopped and working कि वो stop お गया है और working नहीं कर करेंगे मैं और दुबारा व्रीक को उनम करेंगे मार्ट52 करेंगे अब भी करेंगे अब दुबारा रिस्टोर पर आएगे जैसी आप से पूछेगा आपका बैक पकां करो है तो आपस बैक अब आप बता देंगे बैक आप जिस लोकेशन में था आपका बैक आप डैस्टोप पे था तो डाल के ओके करेंगे और इसको करेंगे तो लिखके आएगा डाटा रिस्टोरेशन बैक फॉर दा कंपनी एडवांस को स्ट्रेनिंग क्लास और फाइनेशल टेकन ऑन दा सबसे पहले आपकी कंपनी को ऑन करना पड़ेगा उसके बाद आना पड़ेगा एड्मिस्ट्रेटर के केंदर अम उना आपको नेक्स टॉपिक मिलेगा बैकप कंफिगरेशन कव सब्सक्राइ台 करेंगे तो तो यह जाएगा मंडे डी डान का फोल्डर बने गा नाम से उसके अंदर मंडे का फोल्डर बने इसको कौपी करूअ कि कर के पर इसको कहले इसको कर तो बार नजिद में थुम इसको करद तरे और इसको कर दो संद देखो जैसे इंटर मात्र मैसेज आता है डाट टी स्पेसिफाइड डी ड्राइप इस दस नॉट एक्जिस दूए वांट तो क्रेट इस फोल्ड में का यस के लिए और यहां पर लिखा होता है पर मोट फोल्ड बैककप अड़ टाइम ऑफ क्लोजिंग कंपन मतलब होता है कि आपको बिना बैककप लिए तो जाना ही नहीं है तो आप इस टॉपिक करके आगे बर सकते हैं मेरे कैसे इस टॉपिक को मैं यूज नहीं करता बहुत से लोग मुस्ते से पूछने हैं सर जब आप बैक अब लोगे तो उस दिन का बैक अब जाता है सारा सब्सक्राइब कर दो और फिर आप कंपनी बंद करोगे तो आपसे एक मैसेज पूछागा डू यू वांट टू टेक बैकप फोर दा कंपनी डिस एंटर एंड जो आपने लोकेशन स्पेसिफाई कीजी और जो आपके सिस्टम में डे ता उस डे के हिसाब से आपको यहां पर टूजरे आ गया और जैसी एंटर मारेंगे आपका बैकप उस लोकेशन में चला गया चला गया इससे कहते हैं ऑल्टॉमाटिक बैकप दूसरा तरीका बहुत से हमें सारी क जाल दीजिएगा और कंटोर विगर के पेस हो यह क्यलाता है ओल्टॉमाटिक बैकप ठीक है तो अब इस तरीके से आप बीजी के अंदर बैकप ले सकते हैं तो आज के सेशन में हमने सीखा कि हम किस तरीके से बीजी के अंदर बैकप ले सकते हैं